तीन दिन से लापता थी बेटी घर से 200 मीटर दूर कोई में मिली उसके अर्धनगन लाश साधिया तीन दिन से लापता थी उसके गुमशूदगी की रिपोर्ट भी थाने में दर्स कराई की थी सुमवार सुबा उसके लाश घर के 200 मीटर के दुरी पर मौसूब कोई में मिले उसके लाश अर्दनगन थी और उसे मुग में कपरा ठूसा हुआ था शब मिलने के बाद लोगों ने एनेच 75 पर जाम लगा दिया था चकरधरपुड के पोट का मस्धित के पास सुवार सुबा कोई में 20 साल की युफ्ती का अर्दनगन लाश मिलने से संसानी फैल गई युफ्ती वीते तीन दिन से घर से लापता थी कोई से लाश जब बाहर निकाली गई तो युफ्ती के मुग में कपरा ठूसा हुआ पाया गया परिजनों का कहना है कि बेटी की हत्या की गई है युफ्ती के लाश मिलने के बाद परिजनों और अने लोगों ने एनेच 75 पर जाम लगा दिया पुलिस के काफी समझाने के बाद जाम खुला गया जानकारी के मुदाबिक में तक युफ्ती का नाम साधिया परवीन है उसके पितार रेलवे विभाग में कारिकरत है साधिया शुकरवार से लापता थी बेटी के कुमशूद्गी की रिपोर्ट में परिवार ने चक्रधरपुर थाने में दर्स कराई थी घर से 200 मीटर पर साधिया के लाश कोई में मिली इलाके के रहने वाले रोहित साने रवीवार को अपने छोटे भाई मिर्टक रिवेक साके निधन के बाद कुएं के पास थी शराद करम किया था सुमवार सुवा जहां पर टेंट लगा हुआ था उसी के ठीक सामे मौसूद इस कुएं से बदबू आ रहे थी शुरुआत में लोगों को समझ नहीं आया कि बदबू कहां से आ रहे है जब लोग कुएं के पास पहुंचे तो बदबू तेज हो गए लोगों ने कुएं में जाग कर देखा तो उनके होश हो गया कुएं में लाश थी या खबर इलाके में आग की तरह फैल गए लोगों के भारे भीर जमा होने लगी सादिया की परिवारी के लोग भी मौके पर पहुंचे थे तुरंती इसकी सुचना चक्रधरपूर थाना पूलिस को दी गए मौके पर थाना परभारी चंदरशेखर कुमार और एसपी कपिल चौदरी घटनास्थल पहुंचे थाना परभारी ने लाश को देखा और इसके बाद लाश को बाहर निकाला इसके बाद पर चला कि लाश लापता सादिया की थी सादिया के शब पर कप्रे नहीं थे और इसके मुझ में कप्रा ठूसा हुआ था साधिया के लाश मिलने के बाद लोगों का गुस्सा फूर पड़ा हत्यारी की गिरफतारी की मांग को लेकर राची चाई बासा मुखिस तरक मार्क एनस 75 को जाम कर दिया गया लगबग आदे गहंटे तक यादा याद बातीत रहा पुलिस के काफी समझाने के बाद लोगों का गुस्सा शान्त हो और याद चालू किया गया मामले में एस पी कपिल चौधरी का कहना है कि युफ्ती के लाश कुई में मिली है शब को पोस्ट मार्टम के लिए भिजवाया किया है शक्याधार पर साथ लोगों को हिरासत में लिया गया है सभी से पूस्ताज की जा रही है जल्दी आरोपी को गिरफतार कर लिया जाएगा मेर्टक युफ्ती साद्या परविन के परिशनों ने घटना के लिए पुलिस को सिमेदार ठेराया है उनका कहना है कि बेटी के गमशिदा होने की जानकारी हमने पुलिस को दी थी मगर समय रहते पुलिस में उचित कारवाइन नहीं की यदि ऐसा किया जाता तो शायद आज हमारी बेटी जिन्दा होती